हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस प्रेस वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Protium लोन्स के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा जो Protium लोन्स है ये कितने तक का लोन अमाउंट देता है, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है, कितने दिनों का रिपेमेंट टाइम मिलता है, इसमें किस तरीके से हम लोग लोन अप्लाई करते हैं, सारी जानकारी कंप्लीट इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेगी। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। बात करते हैं हम लोग आज के डेट में Protium लोन्स का जो डाउनलोड है वो वन लाख से प्लस डाउनलोड है और इसकी रिव्यू की बात कर लेते हैं तो 4.4 स्टार इसको रेटिंग मिला हुआ है। ये जो आरबीआई में रजिस्टर्ड है ये protium finance limited के नाम से रजिस्टर्ड है। जब आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ से सारा कुछ आप इंटरफेस इसका देख सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं इसमें किस तरीके से लोन दिया जाता है। तो Protium लोन्स जो है हंड्रेड परसेंट डिजिटल जर्नी है, यानी कि डिजिटल माध्यम से, ऑनलाइन माध्यम से आप अपने मोबाइल से घर बैठे लोन ले सकते हैं। ये हम लोग बात करते हैं कि कितने तक का लोन अमाउंट देता है, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। ये जो है अनसिक्योर्ड बिजनेस लोन देता है, पैंतीस लाख तक का मैक्सिमम लोन देता है micro small and medium enterprises का। यानी कि इसमें जो आपको लोन मिलेगा मैक्सिमम पैंतीस लाख रुपये तक का आप इसमें लोन ले सकते हैं। यहाँ पे सात लाख प्लस इसका जो है हैप्पी कस्टमर है। अब हम लोग बात करते हैं कि ये जो लोन एप्लीकेशन है इसमें हम लोग लोन किस तरीके से ले सकते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। तो ये जो एप्लीकेशन है वो जो लोन देता है ये मैक्सिमम आपको लोन देगा थर्टी फाइव लाख तक का मैक्सिमम लोन देता है। और इसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात कर लेते हैं तो इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट जो स्टार्ट होता है वो अठारह परसेंट से लेकर के चालीस परसेंट के बीच में होता है, जो कि रिड्यूसिंग बेसिस पे है। और यदि आप इसमें लोन लेते हैं तो लोन लेने के लिए डॉक्यूमेंट जो लगेगा वो तो सिंपल सबसे पहला Aadhaar card plus PAN card plus जो है अपना बिजनेस का कोई प्रूफ होना चाहिए, तब आप इसको इसमें लोन अवेल कर सकते हैं। मैं ये चीज़ पहले क्लियर कर देता हूँ कि ये जो है बिजनेस लोन प्रोवाइड करता है। जो Protium लोन्स जो होता है ये सिर्फ बिजनेस लोन देता है। और बिजनेस लोन के लिए आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड और अपना बिजनेस का प्रूफ होना चाहिए, जैसे जीएसटी होना चाहिए, या तो आप आईटीआर फाइल कर रहे हैं तो आईटीआर होना चाहिए। तो इसमें अप्लाई किस तरीके से करेंगे तो सबसे पहले Protium लोन्स को जो है आपको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा। तो गूगल प्ले स्टोर से आप इसको जब फर्स्ट टाइम डाउनलोड करेंगे उसके बाद बेसिक चीज़ दे करके अपना रजिस्टर करना है, जैसे कि आप अपना मोबाइल नंबर दे देना होगा आपको यहाँ पे। उसके बाद अपना Aadhaar card, basic details fill करके आपको इसमें अप्लाई करना है। और लास्ट स्टेप में आपको अपना बिजनेस का प्रूफ भी डालना है। जैसे आपका लोन अप्रूवल होता है उसके बाद कंपनी से Protium से आपको डायरेक्ट कॉल आएगा।
और आपसे कुछ बातें पूछेगा कि आप कौन सा बिजनेस कर रहे हैं, इसका टर्नओवर क्या है। तो ये सारी जानकारी सही बताने के बाद आपके बैंक अकाउंट में protium finance के द्वारा पैसा को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। और इसकी रिपेमेंट टाइम की बात कर लेते हैं तो इसकी रिपेमेंट टाइम पाँच साल से लेकर के दस साल के बीच में आपको रिपेमेंट टाइम देखने को मिलेगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया Protium लोन्स के बारे में। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।